Hello everyone, welcome to my channel. और आज आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत चटपटी मज़ेदार सी पार्टी स्पेशल रेसिपी। ये रेसिपी है पनीर चिली गार्लिक की। इस रेसिपी को बनाने में मैंने चिली गार्लिक सॉस का इस्तेमाल किया है, जिसने इस रेसिपी को एकदम बढ़िया सा बना दिया है। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को किस तरह तैयार किया है। तो सबसे पहले मैंने एक बर्तन में ऑयल ले लिया है, करीब आधा कप ऑयल लिया है। आधा किलो पनीर के लिए मैं आधा कप ऑयल ले रही हूँ। और यहाँ पर करीब मैंने 200 ग्राम प्याज लिए हैं, जिनको हमने बारीक काट लिया है। आप चाहें तो पेस्ट बना करके भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो प्याज है, इनको हमने कलर चेंज होने तक पका लेना है। कलर चेंज होने से मतलब है कि हल्के सुनहरेपन पे हूँ, लेकिन ज़्यादा आपने गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। तो बस इनको कलर चेंज कर लेना है। देखिए कि किस तरह से हमने इसको पकाया है। अब मैंने करीब तीन से चार बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, उनको अच्छे से हमने चॉप कर लिया था। ग्राइंडर में डालकर आप पेस्ट भी बना सकते हैं। तो इसको हमने डाल करके अच्छी तरह भूनना है जब तक कि जो पानी है इसका वो ड्राई ना हो जाए और जो टमाटर है वो अच्छी तरह पक ना जाए। तो ये देखिए जितना भी पानी था वो ड्राई हो चुका है। अब हमने इसमें डाला है नमक और नमक के बाद हमने डाला है एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुछ सेकंड पका लेंगे जिससे कि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए। उससे जो है इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती मसालों की। अब हम इसमें दो चम्मच चिली गार्लिक पेस्ट डाल देंगे, जो कि मैं बाज़ार का वीबा का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे घर पे भी बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह भूनना है, जब तक कि भूनना है जब तक कि सारा ऑयल अलग ना हो जाए। तो हम भून लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ कटी हुई सब्जियां, जो कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बना देंगी। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से इसको भूनना है। तो मैंने यहाँ पर कुछ बड़े प्याज लिए थे, एक बड़ी शिमला मिर्च ली, उन्हें चौकोर टुकड़ों में काट लिया था। और यहीं पर हमने करीब चार से चार बड़े प्याज लेकर के उनको भी इस तरह बड़े टुकड़ों में काट करके हर एक प्याज के परत को अलग कर लिया था। अब हमने इसे कुछ देर अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद इसे पानी डाल करके करीब दो से तीन मिनट पका लेना है। जब थोड़ी सी सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट हो जाएंगी तब हमने इसमें डालना है पनीर। पनीर मैंने आपको बताया कि मैंने आधा किलो इस्तेमाल किया है। शिमला मिर्च और प्याज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ से, यहाँ पर चार बड़े प्याज लिए थे और दो बड़े साइज़ की शिमला मिर्च ली थी। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी तैयार हुई थी और सबने बहुत इन्जॉय किया। अब पनीर डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाला है करीब दो बड़े चम्मच मलाई, घर की निकली हुई मलाई है। आप चाहें तो बाज़ार वाली क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस इसको हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। साइड से ही आप देख सकते हैं कि मैं इसे मिक्स कर रही हूँ बहुत हल्के हाथों से, क्योंकि पनीर ना टूटे इस बात का बहुत ख्याल रखना है, इसलिए बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करना है।
तो जब ये मिक्स हो जाएगा, इस तरह की देखिए कितनी खूबसूरत सी इसकी शक्ल दिखने लगी है। अब हमने इसको उबाल आने तक पकाना है और कवर करके हमने इसको करीब दो से तीन मिनट पका लेना है। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। अब हल्के हल्के से बबल्स आने लगे हैं। अब हमने इसको ढक लिया है। अब करीब दो से तीन मिनट पकाएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारी सब्ज़ी कितनी कमाल की बनी है। तो चलिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हम देख लेते हैं कि कैसी बनी है। उसके बाद हम इसका गैस बंद कर देंगे। ये देखिए कितना खूबसूरत ये रेसिपी तैयार हुई है, बहुत मज़ेदार लगती है। तो यहाँ पर अभी भी बबल्स आ रहे हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने पकाया था क्योंकि हमें paneer तो गलाना नहीं है, बस हल्की सी सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएँ, क्रंच रहना चाहिए। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। गैस में बंद कर चुकी हूँ। आप इसे पराठों के साथ, प्लेन चपाती के साथ या फिर अगर आप दावत वगैरह में बना रहे हैं तो बटर नान के साथ सर्व करिएगा। एकदम महफिल लूट लेने वाली ये जो सब्ज़ी है तैयार होती है, बहुत मज़ेदार बनती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है। भाई मेरे यहाँ तो जब भी बनती है ना, ये सबको पसंद आने वाली रेसिपी होती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको भी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो लीजिए हमने इसे सर्व कर दिया है और ये बहुत मज़ेदार बनती है। तो लाइक करिएगा अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है और अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी। तो इंशाल्लाह मिलेंगे अगली किसी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।